हाव डू फीक्स सैमसंग ग्रेंट नियो ब्लुटूट कुटनट कनेक्ट टरन ओन ब्लुटूट टेटरिंग प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि यह जो स्क कि इंट्रेट एक्सेस इनेवल करने के कोशिश कर रहा था मेरे डिवाइस में टिक है?! जोकी इस दिवाइस का ब्लुटूट में यूज कर रहा था तो इस के साथ जब मैंने सेटिंग पर जाके देखा तो मुझे में इंटरणे CAPT मिला तो जैसी मैंने internet access के option पर क्लिक किया तो मुझे यहां पर बता रहा है कि कुछ not connect turn on Bluetooth टेटरिंग ओन डीज डिवाइस तो आपको क्या करना चाहिए कैसे problem solve होगा आज के इस वीडियो पर मैं आपको solution बता देने वालाओ सिंपल साइस solution होगा यहां पर कुछ basic solution में आपको बता दूँगा उसके बाद setting आपको कैसे करना है setting आप करने के बाद solve हो जगा आपका problem ठीक है तो वीडियो के साथ problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं या तो फिर आपको screen पर WhatsApp contact मिल जाएगा चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पर पहले क्या करना चाहिए तो उसके दोस्तों आप setting पर जाए setting पर जाने के बाद scroll down कीजिए और यहाँ पर आपको मिलेगा general management जेनरल management ठीक है एंड एंड आपको reset पर click करना है और reset network setting पर जाके आपको reset setting पर click कर देना है और उसके बाद आपना mobile pattern password जो भी है उसको set कर देना है भर देना है और setting को reset कर लेना है ठीक है इससे नेट्रोक setting reset हो जाएगा आपका Bluetooth connection भी reset हो जाएगा तो connection पर जाएए उसके बाद में और Bluetooth को इनेबल कीजिए जाएए Bluetooth के option पर ठीक है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको उस device को select करना है जिस device का आपको ब्लूटूट जाए जो phone model आपको डिखाई दरा स्क्रीन पर तो उस mobile पर Bluetooth ठेटरिंग इनेबल होना चाहिए ठीक है तो जो भी mobile से आपको Bluetooth ठेटरिंग यूज़ करना है उसके device में जाए ठीक है आपको आपके mobile पर नहीं जाना है यह problem solve करने के लिए आपको वह दूसरे mobile पर जाना है और उसके mobile होसपर एंट ठेटरिंग अप्शन पर जाके उसके device के Bluetooth ठेटरिंग को इनेबल कर देना है ठीक है इसको इनेबल करने के बाद ही दोस्तों आप अपने mobile पर जाए कनेक्शन पर क्लिक कीजिए उस device पर internet connectivity होना चाहिए ठीक है and then Bluetooth के अप्शन पर जाके gear icon पर क्लिक हो जाएगा तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप इस problem को fix कर सकते हैं यह जो problem में दोस्तों आपकी device में से नहीं आते हैं ठीक है जहां कहीं से भी आप Bluetooth को connect कर रहे हैं और जिस mobile से आपको internet access चाहिए उस mobile के Bluetooth सेटिंग पर जाए Bluetooth ठेटरिंग को इनेबल करें and then आपके mobile पर जाके सेलेक कीजिए internet access को ठीक है Bluetooth के option पर जाके internet access को select कीजिए और उसके बाद connect भी हो जाएगा problem भी fix हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको basic solution बता है अगर problem आते हैं तो आप reset कर दीजिए Bluetooth settings को तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने problem को fix कर सकते हैं उमीद करते है आपको वीडियो पसने होगा thanks for watching